नमस्कार दोस्तों, सैतालीसवें एपिसोड में आपका स्वागत है। श्री धन्नी फकीर श्री राम दरबार एटा। रामायण में तुलसीदास महाराज ने फरमाया है, मोरे मन प्रभु अस विश्वासा, राम ते अधिक राम करदासा। संत जगत में ईंदा आहिन लोकन ताड़न लाए, आदि व्याध उपाधि अविद्या टारण जे लाए। ऐसे सच्चे संत महात्माओं में से एक थे हमारे महान संत Swami Lilashah Maharaj, जिनके त्याग व तपस्या के बारे में जितना कहा जाए वह कम है। वे रहनी कहनी में एक समान, विषय विकारों से दूर, भूले भटके दीन दुखियों, बीमारों, मासूमों, गुगदाम कन्याओं, अबला बहनों के आधार तथा सच्चे समाज सेवक थे। दहेज रूपी डायन को नाश करने के लिए उन्होंने काफी जफाकशी की। जफाकशी सिंधी शब्द है जिसका अर्थ होता है बहुत मेहनत, जी तोड़ मेहनत करना। धन दौलत मान सम्मान से दूर रहने वाले सच्चे दरवेश थे। मुझे याद है कि हमारे श्री राम दरबार मंदिर के उद्घाटन के अवसर पर हमारा निमंत्रण स्वीकार कर वे 1964 में हमारे यहाँ पधारे थे। उनका खान पान, पहनावा, रहन सहन सादगी भरा था। उन्हें देखकर सब लोग दंग रह गए। मथुरा वाले भाई कीमत राम को कहा कि इस फकीर लड़की ने अकेले ही इतना बड़ा काम किया है, इसलिए हम आए हैं, इससे आने जाने का किराया आदि मत लेना। स्वामी जी का इतना अपनापन देखकर भाई कीमत राम ने उन्हें निवेदन किया कि स्वामी जी, यह अभी बच्ची है, अब आप इस पर कृपा दृष्टि करके इसे रास्ता दिखाएं व बात करें। तब उन्होंने फरमाया, मैं अपने आप बात कर लूंगा। जब स्वामी जी का भाषण शुरू हुआ तब जोर से आवाज लगाकर कहा, जिस फकीर ने यह मंदिर बनवाया है वह कहाँ है? मेले के कार्यों की थकावट के कारण मैं कुटिया में थी। संदेश मिलते ही उस सत्संग में आकर उपस्थित हुई। जिस अमृतवाणी का स्वामी जी कथन कर रहे थे वह मेरे जीवन की उन्नति के लिए थी। मेले की समाप्ति के बाद स्वामी जी चले गए, परंतु मैं चाहती थी वे हर वर्ष ऐसे सच्चे संत हमारे यहाँ आते रहें तथा उनके ज्ञान भरे उपदेश हम सुनते रहें। समय बीतता गया। अचानक 18 अक्टूबर 1973 को संतों का दर्शन जेतपुर में हुआ। मैं वहां संत कंवर राम साहब की बरसी पर गई हुई थी। जैतपुर वाले भाई कोड़ेमल व जूनागढ़ वाले भाई माधव दास ने स्वामी जी से मुझसे मिलने के लिए निवेदन किया। स्वामी जी ने कहा कि प्रातः पांच छह बजे कुटिया से बाहर रास्ते में घूमने जाऊंगा, वहां भले मिलें। उस समय इस महान संत के दर्शन किए तथा निवेदन किया कि इस वर्ष मेले में आप जरूर पधारने की कृपा करें। स्वामी जी ने उस समय अपने सेवाधारी श्री वीरभान को मुझे देने के लिए कुछ फल दिए। वह प्रसाद लेकर मैं प्रसन्न हो गई। मैं महाराष्ट्र की ओर स्थित बेलगाम से रिटर्न करने के बाद वापस आई तो सुना कि 4 नवंबर 1973 को स्वामी जी अपने ईश्वर के धाम चले गए। वे माता पिता से भी बढ़कर थे जिन्होंने लोक परलोक संवारने का उपदेश दिया था। उनके किए कार्य अमर हैं तथा अमर रहेंगे। काश हम सब बच्चे उनके दिए उपदेशों अनुसार चलकर अपना व समाज का भला करें। धन्यवाद।